तिमाही नतीजों का सीजन चल रहा है, मौसम चल रहा है, कंपनी अपने तिमाही नतीजे दे रही है। इस बीच शेयर बाजार में लिस्ट कंपनियों के अब तक आए नतीजों में अधिकतर कंपनियों की कमाई पर महंगाई और घटे मार्जिन का असर दिख रहा है। दिसंबर तिमाही में सॉफ्टवेयर, बैंक और ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों की कमाई तो ठीक ठाक रही, लेकिन कई ऐसे सेक्टर थे जिनमें कंपनियों की कमाई पर मार पड़ी है। तीन सौ पैंसठ कंपनियों के दिसंबर तिमाही के नतीजों का एक आकलन आया। एक आकलन में ये बताया गया कि बिक्री बढ़ने के बावजूद अधिकतर कंपनियों का मुनाफा फ्लैट रहा है। हाँ, इनमें बैंक और फाइनेंशियल सेक्टर शामिल नहीं है। सर, कंपनियों की आय में गिरावट क्या दिखा रही है और बाजार पर इसका क्या असर पड़ेगा?
जो आंकड़े हमारे पास अभी तक उपलब्ध हैं उनमें जो महत्वपूर्ण तथ्य जो अंदर से निकल कर आते हैं उसमें एक महत्वपूर्ण बात यह है कि जो तीन सौ पैंसठ कंपनियां जिनमें बैंक्स और वित्तीय कंपनियां शामिल नहीं हैं उनके मुनाफों में बढ़ोतरी में, में कोई बड़ी बढ़ोतरी नहीं दिखाई दी, फ्लैट रहा है और ये बाजार में मंदी या मांग की कमी का स्पष्ट रूप से संकेत है। और दूसरी चीज़ ये है कि इनके इनका जो नेट सेल्स रेवेन्यू है वो केवल सत्रह फीसदी बढ़ा है। और तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण बात इन नतीजों में यह है कि इनके जो प्रॉफिट मार्जिन्स हैं वो करीब 150 पॉइंट्स कॉन्ट्रैक्ट हुए हैं, यानी कि इनके प्रॉफिट मार्जिन्स में कमी आई। और इसका संकेत यह है कि कंपनियों पर लागत ज़्यादा बढ़ रही है, कीमतें बढ़ाकर वो कुछ लागत में बढ़ोतरी को उपभोक्ताओं के साथ पास कर रही हैं, लेकिन अब मांग टूटने के कारण उनके मुनाफों पर दबाव बना हुआ और इसीलिए ज़्यादातर ब्रॉड बेस्ड कंपनियों के आ, के जो अर्निंग डाउनग्रेड्स हैं, यानी जो निवेशक या या विशेषज्ञ किसी कंपनी के आने वाले समय में आय में बढ़ोतरी या कमी की संभावना जाहिर करते हैं, वो तीन से छब्बीस परसेंट तक के अर्निंग डाउनग्रेड्स किए गए हैं, यानी उनकी उनकी आय में गिरावट की संभावना दिखाई दे रही है। कोटक इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज़ ने, जेफरीज़ ने, मोतीलाल ओसवाल ने, इन्होंने जितनी बड़ी फर्म्स हैं उन्होंने भारत की कंपनियों के अलग अलग कंपनियों के अगली तिमाही के मुनाफे के की संभावनाओं में कमी की है। तो अगर आप शेयर बाजार के निवेशक हैं तो ध्यान से अपनी कंपनी पर निगाह रखिए, क्योंकि सारी कंपनियां लगभग अब मुनाफों में गिरावट की तरफ बढ़ रही हैं और इसका नुकसान आपको शेयर बाजार में की, की, की कीमतों में गिरावट के तौर पर आ, सामने आ सकता है।
इशारा कर।